पत्रकारों को समय की गति के अनुसार चलना जरूरी है। इसी कड़ी को आगे बढ़ाने का प्रयास किया भारत सरकार ने। तीन देशों के पत्रकारों ने पंद्रह दिन के लिए दिल्ली में आयोजित टीवी पत्रकारिता की कार्यशाला में जमकर भाग लिया। Nepal और Bhutan से आए हुए पत्रकारों ने भारत के वरिष्ठ पत्रकारिता संस्थान जामिया मिल्लिया इस्लामिया में प्रशिक्षण लिया।
दक्षिण एसियाली पत्रकारहरूबीच त्यसै पनि एक आपसमा एउटा अन्तर्क्रिया र छलफलको आवश्यकता त्यसै पनि हामीले सधैँ महसुस गर्दै आएका छौँ। किनभने अलमोस्ट हाम्रो एउटा राजनीतिक परिवेश भनौँ एउटा सामाजिक परिवेश भनौँ उस्तै उस्तै छ।
पिछले कुछ वर्षों में टेलीविजन पत्रकारिता में तेजी आई है। इस कार्यशाला में टेलीविजन के मद्देनजर समाचार लेखन और दृश्य संपादन पर जोर दिया गया।
पत्रकार लोग जो हैं ज़्यादातर अकेले काम करते हैं, अपनी रिपोर्ट करते हैं, अपना काम करते हैं और बहुत आ, कम टाइम हम लोगों को मिलता है कि इकट्ठा बैठ के एनालिसिस करें, हम कर क्या रहे हैं, पत्रकारिता कहाँ जा रही है।
तालीम का मकसद पत्रकारिता में बहुमुखी क्षमताओं को बढ़ावा देना है। यही कारण है कि इस कार्यशाला का विधि सैद्धांतिक कम, व्यावहारिक ज़्यादा था। प्रयोग किए हुए उपकरणों और संयंत्रों से खेलते जूझते जो प्रशिक्षण दिया गया, उससे सहभागी पत्रकारों ने खुद को ऊर्जाशील महसूस किया।
We are all neighbors, and this is uh, the first time that uh, Bhutan and Indian journalists uh, and also from Nepal they have uh, met and share ideas.
दक्षिण एशियाई पत्रकारों के लिए ये जरूरी है कि आपसी संबंध मजबूत हो और पारस्परिक संबंध बने रहें। भारत सरकार के सहयोग में Nepal, Bhutan और भारत के टीवी पत्रकार के लिए जो तालीम आयोजन किया है वो इसी जामिया मिलिया यूनिवर्सिटी में संपन्न हुआ है। प्रशिक्षकों ने इस बात का खास तौर पर ध्यान रखा कि इस कार्यशाला की केंद्र बिंदु हो क्षमता का विकास, जिससे तीनों देशों में होने वाली घटनाओं को कवर करने में सहजता मिले, यही विश्वास है सहभागियों का। Nepal, Bhutan और भारतीय मीडिया कर्मियों को आने वाले दिनों में इस तरह की तालीम से पत्रकारिता में और सहजता मिलेगी। तालीम के बीच बीच में Taj Mahal, Agra fort, India Gate, Rajghat, Qutub Minar जैसा जगह घूमने का मौका भी ज्ञान का विकास माना जा सकता है। कैमरा में कोमल चंद्र भगत के साथ रामगोपाल यादव, दिनेश बस्नेत और शिवराज योगी, नया दिल्ली, भारत।